NAMASKAR, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इंडिपेंडेंस डे के लिए स्पेशल मिठाई। तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। एक बार क्या, आप इसे इस 15 अगस्त अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। ये बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगेगा खाने में और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharkaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि SABSCRIBE करने पे पैसा नहीं लगता। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और पैन को गर्म करेंगे। जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें घी ऐड करेंगे और घी को भी मेल्ट होने तक गर्म करेंगे। और घी को चारों तरफ से फैला देंगे। जब घी गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ नारियल और इसे गर्म होने तक ही कुक करेंगे। मैं आपको ऐसी रेसिपी और ऐसी मिठाई बनाना बता रही हूँ जिसमें एक भी चम्मच दूध नहीं लगेगा। ये बिना दूध का बनने वाला मिठाई है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा अपने घर पर। अब ये गर्म हो गया है, मैं इसे एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। अब हम इसी पैन में ऐड करेंगे चाशनी के लिए चीनी। तो चलिए इसमें हम चीनी ऐड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी चीनी लिया है और फिर इसे पिघलाने के लिए इसमें 2 चम्मच पानी ऐड की हूँ और इसे मेल्ट होने के लिए चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से जले ना। आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में नोट कर दिया है। आप वहां से चेकआउट भी कर सकते हैं। तो मैं इसे चलाते ही रहूँगी ताकि ये नीचे से जले ना और ये गांठें ना पड़े। देखिए ये अच्छी तरह से पिघल गया है और चीनी को मैं पकने भी दूंगी अच्छी तरह से।
चाशनी को खूब पकाइएगा। मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगी कि चाशनी हमारी पकी है या नहीं, ये चेक करने के लिए। तो आप मेरे वीडियो के साथ बने रहिए। और इसमें अब साइन लाने के लिए मैं इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर रही हूँ। टोटल मैंने अभी तक इसमें दो ही चम्मच घी ऐड किया है। तो ये बहुत कम बजट का मिठाई है। अब मैं आपको चाशनी चेक करके बताती हूँ कि ये कुक हुआ है कि नहीं। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, मैं बता रही हूँ आपको। यहाँ पर हम चाशनी लेंगे और एक कटोरी पानी में इसे डिप करेंगे और इसे चीनी को हल्का ठंडा होने के बाद इसे हाथ में लेकर इसे चलाते रहेंगे। अगर ये गांठे की तरह जम जाए तो हमारी चाशनी रेडी है, बट इस अभी ये नहीं हुआ तो ये थोड़ा और पकेगा, तो इसे हम थोड़ा और पकाते हैं। फिर हम इसे चेक करेंगे पानी में ऐड कर कर, और सावधानी से कीजिएगा क्योंकि चाशनी यहाँ पर बहुत ही गर्म होता है, इससे आपका हाथ जल भी सकता है, सो केयरफुली। तो देखिए ये चाशनी पूरा बॉल की तरह हो गया, तो ये अब रेडी है। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे नारियल, जो कि मैंने अभी कुक किया था। तो मैं यहाँ पे रोस्टेड नारियल इसमें ऐड कर देती हूँ और इसे मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं इसे तीन हिस्से में डिवाइड कर दूँगी। तो मैं इसे तीन हिस्से में डिवाइड कर देती हूँ और सब में अलग-अलग कलर ऐड कर दूँगी, क्योंकि मुझे तिरंगा लड्डू बनाना है, सॉरी Tiranga barfi बनाना है। तो यहाँ पर हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट में थोड़ा सा घी ऐड कर कर उसे चारों तरफ से हाथ से फैला लेंगे। फिर हम इसमें हरा कलर का कोटिंग किया हुआ नारियल इसमें ऐड करेंगे और इसे चम्मच की हेल्प से चारों तरफ से दबा दबा कर फैला लेंगे।
फिर हम वाइट कलर वाला इस पर कोटिंग करेंगे और इसे भी इसी तरह से फैला लेंगे चारों साइड से। अगर आपका चाशनी थोड़ा सा थिक हो गया है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करिएगा और इसे गैस पर रखकर कुक करिएगा। मैंने आपको कर कर दिखाया, मेरा चाशनी भी थोड़ा थिक हो गया था तो मैंने इसमें पानी ऐड किया और इसे कुक किया। फिर मैं इसमें फिर मैं इसमें फूड कलर ऐड करूँगी और इसे मिक्स करूँगी और इसे कुछ मिनट के लिए भी कुक करूँगी। अब ये तैयार हो गया है। अब मैं इसे प्लेट पर थ्री लेयर लगाऊंगी। तो चलिए इस पर थ्री लेयर लगा लेते हैं और इसे भी किसी स्पून की हेल्प से इसे चारों तरफ से फैला लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे हम Barfi के साइज में कट कर लेंगे। इसे ज़्यादा ठंडा होने मत दीजिएगा, ये थोड़ा ठंडा होने के बाद ही आप इसे कट करिएगा, नहीं तो ये फिर कटेगा नहीं।
फिर इसे गार्निशिंग करेंगे बादाम के साथ। तो मैं सारे Barfi पे एक एक बादाम ऐड कर देती हूँ। और थोड़ी किशमिश के साथ भी इसे हम गार्निशिंग करेंगे। तो लीजिए, ये तैयार है। अब मैं इसे ठंडा होने देती हूँ कुछ घंटों के लिए। आधा एक घंटा काफ़ी है ठंडा होने के लिए। और फिर मैं इसे एक प्लेट पर निकाल लेती हूँ। देखिए मेरी Barfi तैयार है, मैं इसे निकाल लेती हूँ। शायद ये आपको अच्छी ना लगे, बट ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। सो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा मेरे मेथड से ही, और हमें COMMENT कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। और इसे गार्निशिंग करेंगे कद्दूकस किए हुए नारियल से। तो लीजिए, तैयार है Tiranga barfi. ये बहुत ही यम्मी है और बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। और ये कम बजट में भी बनने वाला है। देखा ना, मैंने इसमें एक चम्मच भी दूध यूज नहीं किया। तो आप इसकी रेसिपी नोट कर लीजिए, जो कि ये है। हो गया ना कम में ज़्यादा। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में SHARE ज़रूर करें और हमें COMMENT कर कर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाएं। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.